आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुकर में मटर पनीर बनाने की एकदम नई और यूनिक रेसिपी। और इस तरह से बहुत ही कम तेल में बहुत ही टेस्टी मटर पनीर बनता है, तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। मटर पनीर बनाने के लिए यहाँ पर मैंने दो टमाटर को ऐसे बीच से कट किया है, एक बड़े साइज़ के प्याज को लच्छे में कट किया है, सात से आठ लहसुन की कलियाँ हैं, चार हरी मिर्च हैं और ये 250 ग्राम के जितना मैंने पनीर लिया है। अब सबसे पहले हमने गैस में एक कुकर रखा है, इसमें हम लहसुन डाल देंगे, प्याज डाल देंगे और हरी मिर्च को हमने बारीक काट के डाला है। साथ ही साथ ये जो टमाटर हमने कट किया है वो भी डाल देंगे। आधा इंच अदरक का टुकड़ा था जिसे छील करके ग्रेट कर लिया है, वो डाल दिया है और आधी छोटी कटोरी हम इसमें पानी डाल देंगे। बहुत थोड़ा सा पानी डालना है, ज़्यादा पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। अब कुकर का ढक्कन बंद करके हम इसे मीडियम फ्लेम में एक सीटी आने तक कुक कर लेंगे। इससे क्या होगा कि हमारे जो प्याज टमाटर हैं एकदम बढ़िया से सॉफ्ट हो जाएँगे। चाहें तो आप इसे बिना कुकर में भी पका सकते हैं, बट उसमें क्या है कि टमाटर इतने बढ़िया से सॉफ्ट नहीं होते हैं। तो अगर आप इस तरह से कुकर में बनाएँगे तो प्याज टमाटर बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाएँगे। इसका प्रेशर ख़त्म हो गया, टमाटर के जो छिलके थे वो हमने हटा दिए हैं। अब हमें इन सारी चीज़ों को मैश कर लेना है, तो हमें इसे ग्राइंड नहीं करना है, बस हम सिंपली सा इस तरह से कलछी से ही इसे मैश कर देंगे, या फिर आप इसे मैश करने के लिए मैशर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए, मैं इसे मैशर से मैश कर रही हूँ ताकि ये ईजिली और बढ़िया तरीके से मैश हो जाएगा। तो बस आधा मिनट का ही टाइम लगेगा और ये एकदम बढ़िया से मैश हो जाएगा। इसका जो पेस्ट होगा वो हल्का सा दरदरा रहेगा। तो यहाँ पर हमने इसे मैशर से अच्छे से मैश कर लिया है। अब हम फ्लेम को हाई कर देंगे और इसका जो पानी थोड़ा सा है उसे हम रिड्यूस हो जाने देंगे। तो देखिए, इस टाइम पे आप फ्लेम को हाई कर दीजिए, बीच बीच में इसे थोड़ा सा चलाते रहिए ताकि ये नीचे से जले नहीं। तो आप देख सकते हैं इसका जो पानी है वो रिड्यूस हो चुका है। तो मैं इसमें एक बड़ा चम्मच देसी घी डाल रही हूँ। इसकी जगह आप चाहें तो एक बड़ा चम्मच तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसे थोड़ी देर घी के साथ भून लेंगे। तो लगभग एक से दो मिनट तक मैंने इसे भून लिया है। अब हम इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, दो छोटे चम्मच मैंने धनिया पाउडर डाला है। चौथाई छोटी चम्मच हम इसमें जीरा पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। अब इन सारे मसालों को हम लगभग आधा से एक मिनट तक धीमी आंच में भून लेंगे। तो ये देखिए मसाला कितना बढ़िया से तैयार हो गया है और कलर भी बहुत अच्छा आया है। थोड़ी सी मैंने इसमें हींग डाल दी है और इस तरह से जब हम इसमें कच्ची हींग डालेंगे तो इसका जो फ्लेवर है वो बहुत ज़बरदस्त आएगा मटर पनीर में और हींग डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छी होती है। मसाले बढ़िया से भुन गए हैं। अब मैंने इसमें डाल दी है मटर। तो यहाँ पर मैं फ्रोजन मटर का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो फ्रेश मटर भी डाल सकते हैं। मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे इसे हम।
इसके बाद हम इसमें डाल देंगे दो से तीन चम्मच मलाई। तो घर में जो दूध होता है उसके ऊपर जो मलाई आ जाती है वही मलाई इसमें मैंने दो बड़े चम्मच डाली है। चाहे तो आप अमूल की फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हैं। इसे भी हम बढ़िया से मिक्स करेंगे, थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसे हम चलाते हुए तब तक पकाएँगे जब तक कि ग्रेवी में बॉयल ना आ जाए। तो इस तरह से आपको चलाते रहना है क्योंकि हमने इसमें मलाई डाली है जिससे कि मलाई फटेगी नहीं और इसकी जो ग्रेवी बनेगी वो बहुत ही गाढ़ी और स्मूथ बनेगी। तो ये देखिए इसमें बॉयल सा आ गया है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे अपना पनीर। तो यहाँ पर पनीर को मैंने चौकोर टुकड़ों में कट करके डाला है। आप चाहें तो ट्रायंगल शेप में या अपने पसंद के अनुसार काट के डाल सकते हैं। मसाले के साथ हम इसे हल्के हाथों से मिक्स करेंगे जिससे कि पनीर हमारा टूटे नहीं और थोड़ा सा हम इसमें पानी डाल देंगे। इस तरीके से कुकर में ये पनीर बनाना बहुत ही आसान हो जाता है। कभी भी बनाइए, झटपट बनेगा और स्वाद तो इतना बढ़िया होगा कि आप पुराने सारे तरीके भूल जाएँगे। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे हम ढक करके ऐसे दो से तीन मिनट तक कुक करेंगे। सीटी नहीं लगानी है, बस इसे ऐसे ही कवर कर देंगे। मैंने दो तीन मिनट तक पका लिया है। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया, थोड़ा सा गरम मसाला और एक चम्मच मैं इसमें paneer masala डाल रही हूँ। अगर आपके पास है तो डालिए, नहीं है तो आप सिंपल सा गरम मसाला डाल के भी बना सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसकी कंसिस्टेंसी भी बिल्कुल परफेक्ट है। अगर आप और ज़्यादा गाढ़ा पनीर पसंद करते हैं तो आप इसमें पानी थोड़ा सा कम डालिएगा। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारा बहुत ही स्वादिष्ट झटपट कुकर में मटर पनीर बन के तैयार है। आप इस यूनिक सी रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। I am sure ये रेसिपी आपको इतनी पसंद आएगी कि आप बार बार बनाना पसंद करेंगे। तो हमने इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लिया है। तो आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी हमें फीडबैक में ज़रूर बताइएगा। फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.